लेने की जिब बात आती है और खासकर पर्मेश्वर से मांग कर लेने की जिब बाता आती हैं जिस प्रकार से हम परमिश्वर की और से बड़े बड़े आश्वादों को प्राप्त करते हैं परमिश्वर को महिमा करते हुए उनके अराधना करते हुए उनको कुरताद होकर उनकी आवार प्रकड़ करते समय परमिश्वर के देते समय हमें भी उत्म से उत्म चीज़ों को देना चाहिए हाला कि हमने पिछले धान भी इस प्रकास से गौर किया था परमिश्वर वैसे कुछ भी नहीं लेते हैं जो कुछ भी होता है उनके नाम पर समर्पन किया जाता है और वो सब कुछ यहीं पर रहता है परमिश्वर के नाम पर जो कुछ भी अर्पन लेकर आते हैं जो कोई भी धान लेकर आते हैं जाहे हो वस्तू के रुप में हो या धन के रुप में हो वो सब यहीं पर रहते हैं इसी संसार में रहता है जो याजिक परमिश्वर के और मनिश्वर के और मनिश्वर के बीच में होकर मद्धिस्ति करता है उन्हीं के बास जाता है क्योंकि वच्छन कहता है परमिश्वर के नाम पर अर्पन लिया हुआ हर एक चैसा याजिकों के निश्वाग तहरता है लेकिन परमिश्वर ये देखना चाहता है जिस प्रकास से याज़क मनिश्वर की बीच में होकर उनके लिए मुद्धिक करता है उनके लिए प्राइस्थित भी करता है उनके पक्ष में होकर प्राधरा निवेदिन करता है परमिश्वर की अनुगर मनिश्वर के पर उतराने के लिए परमिश्वर की बरकते और आश्रवाद मनिश्वर के पास पहुँचने के लिए याजिक जिस तरह से पूर्ण मन के साथ में पूर्ण श्रद्धा के साथ में और पूर्ण भक्ती के साथ में मनिश्र के लिए करते हैं उसी प्रकास से याजिकों के निजबाग तहरते हुए परमिश्वर के नाम पर जो कोई भी पहर पन जाते हैं परमिश्वर चाहते हैं उनके भक्त गर्विश रदा के साथ में लेकर आए निस्टा के साथ में लेकर आए भक्ती के साथ में लेकर आए भाय के साथ में लेकर आए और लेकर आते समय उत्तम से उत्तम चीजों को लेकर आए इसलिए परमिश्वर ने लेने की विश्य में और देने की विश्य में भी वीदियों को रखा है आयो जिन के अधिन में आगे बढ़ने से पहले अपने आपको परमिश्वर के हाथों में समर्पन करेंगे हम मिलकर दुआ करेंगे परमिश्वर के धन्यवाद भी कहेंगे बिते हुए सारी दिनों के लिए आश्रुवादों के लिए और इस नए दिन के लिए नहीं आश्रुवादों के लिए परमिश्वर के गवाई हमें साथ में होकर हमसे बाते करने के लिए अपनी अभिशेक बरा हाथ हम पर रखने के लिए अपनी आशिश मास पर्ष हम पर लेकर आने के लिए और डेरो भरकुतों के साथ में परमिश्वर हमें चूख कर इस समय तंदुर सी असामत से भरने के लिए हैं हम सब लोग एक मन होकर एक आत्मा में एक आवाज में मिलकर दुआ करेंगे हमारी प्राधनाय सुनकर हम तक उत्रों को पहुचाता हुआ सर्वश इक्तिमान पिता परमिश्वर अनुगर अर्प्रहिम से भरावा खुदावन फिर से एक बार धन्यवाद करते हैं ना केवला परमिश्वर के स्थान लेते हैं परनतों प्रभू हमारे पिता के भी स्थान लेते हैं हमारी सहाय के, सलाकार के और हमारे सांत्वन अदाय के स्थान को भी लेते हैं परमिश्वर इस संसार में ऐसे कोई जगा नहीं यह जाप नहीं ले सकते हैं ऐसे कोई سंबन्ध और रिस्ता नहीं है परमेशुर जो आपसे बढ़कर हैं इसलिए हम अपने आपको दीन और नमर करते हुए आपकी दिवे पस्तिती में, आपके स्कानी दिवे समखने करते हैं क्योंकि पर वो, आप हमारे देखरे करता हैं, देखबाल करता हैं हमारे ख्याल रखने वाला परमेश्वर आप जानते कि हमें किस जीस की ज़रुत है जब उस्तुर रुप में हो धन के रुप में हो या फिर प्रबजी शब्द के रुप में हो ये आपके सपर्ष के रुप में हो, तंदुरुस्ती के रुप में हो, विशेक के रुप में हो, हर एक विशेक को आप जानते हैं, यही कारण से परमिश्वर हम आपकी पास ना करते हैं, आपकी महिमा करते हैं, आराध ना करते हुए, अपने आपको आपके आदों मिले कराते ह् हमें चुने के लिए हमसे बात करने के लिए हम अपनी भरकतों से भरना के लिए दू़ा करते हैं मगारियों में द्लिह겠죠 का ना आ जो अन्हों स्मघे वाज़े के लिए कि साहे दो भर्श्पश के लिए दुआ करते हैं अनौ पुजित रखे सरी महिमा और आधर संबान आफ-वेंप द्योतर धिन्यवात करते हूए हमारी उधार करत। प्रभीश मसी के नाम से स्परादना को मांगते हैं सुन और कभल कर पिता आमेन, आमेन, आमेन आध्यात्मिक जीवन की धैनी खुराग सुन रहे हमारे सारे परिश्वताओं को प्रभीश्वर के प्रिभक्त गणों को प्रभीश मसी के नामे प्यार भरा जैमसी की सप्रभातम और सववदें कहते हुए हम सब का मंपस्द ध्यान के अंदर आध्यात्मिंग जीवन की दाइने खुराग में और इस नए दिन में आप सब का स्वागत करते हैं हमारी अध्यनले विवस्ता सतरव यध्या में चल रही है उसका पहलोवचन से पढ़ते हुए हमारी ध्यान को आगे बढ़ाएंगे फिर यहवा ने मुसा से कहा हारुन और उसके पुत्रों से और कुल इस्राइलों से कहा कि यहवा ने ये आगया दी है कि इस्राइलों के घराने बिसे कोई मनश हो जो भायल वो भेड़ के बच्चा वो भक्री को चाहे चावनी में या फिर चावनी से बाहर ही खात करें विलावले तंबुक के द्वार पर यहवा के निवास के सामने यहवा को चणाने के निवित ना लियाए अगर ऐसा ना हुआ तो उस मनश को लोहो भाने का दोश लगेगा और वो मनश जो लोहो भाने वाला टैरेगा वो अपने लोगों के बीच में से नाश किया जाएगा इस विदी का यह कारण है कि इसराइली अपने बलिदान जिनको वो खुले मेदान में बद करते हैं वे उने मिलापाले तंबुक के दोबार पर याजएक के पास यहवा के लिजा कर उससे के लिए मेल बली करके बलिदान किया करें और याजिक लोहों को मिलापाले तंबु के दुआर पर यहोवा की वेदी की उपर चिटके और चर्पी को उसके सुगदाए के सुगंदी के लिए जिलाए और वे जो बकरों को पूज़क होकर वे बिचार करते हैं वे फिर अपने बली पश्वों को अपने लिए बलीदान ना करें तुमारी पीडियों के लिए यही सदा की विदी होगी और तो उन से कहा इस्राइल के घराने के लोगों मेंसे वो उनकी बीच रहने हारे परदेशे मेंसे कोई मनश क्यों ना हो जो हम बली वा मिल बली चड़ाएं और उसके मिलावाले तंबु के दुआर पर यहवा के लिए चड़ाने के लिए ना ले आएं और उसके मिलावाले तंबु के दुआर पर यहवा के लिए चड़ाने को ना लाएं वो मनश अपने लोगों में से नाश किया जाएगा फिर इसरायल के घराने के लोगों में से वो उनके बीच रहने वाले परदेसियों में से कोई मनश कियों ना हो जो किसी प्रकार के लोहु कहाए मैं उस लोहु कहाने वाले के विमुक होका और उसको उसके लोगों की बीच में से नाश कर डालूँगा क्योंकि शरीक का प्राण लोहु में रहता है और उसका मैंने तो लोगों को वेदी पर चड़ाने के लिए दिया है कि तुम्हारे प्राण के लिए प्राशित किया जाए क्योंकि प्राण की कारण लोहु ही इसे प परश्य को नहों जो हार करके खाने को योग्य पशु वह पक्षी को पगड़े वह उसके लोहों को उंठेल के दुली से डामते क्योंकि शेरी का प्राण जो है वो उसका लोहो ही है जो उसके प्राण के साथ एक है इसलिए मैं इसरायलें से कहता हूं कि किसी प्रकार की इक प्राण उनकी लोहों में ही है जो कोई उसको खाए वो नाश किया जाएगा और चाहे वो देसी हो वो पर देसी हो जो कि किसी लोत वा फाड़े हुए पशु का मास खाए वो अपने वस्तरों को धोका जल से सनान करे और सांचित का शुद रहे तो वो शुद रहेगा और चणाते समय या फिर अरपन लेकराते समय अश्रद्धा या फिर लापरवाही के साथ नहीं आना चाहिए अगर कोई विक्ती बली चड़ाते हैं उसे मिलापाले तंबो में करना होगा कोई मैदान में ना करें कहीं पर किसी पशु को मार दे या फिर को मनावा पशु को लाक चाहिए वरण या चैकि उसका करना चाहिए इसलिए बली के लिए जो पशु को को लेकर आते हैं उसके विशे explained गहुर करना है ध्यान देना है कि वह से जीव रहे और तंदूस रहे और या जैक हातों से ही मनश्यों के पापों के लिए प्राश्चित किया जआए और उसके कातों लौत किया जाएंदूरे बात किसी भी पुशी को उसके लोगों के साथ ना खेंगा की उसका जीवान और निंशित रहेगा और तुम्हां ने सदा के लिए विदी टहरेगी, किसी भी पक्षी का हो या फिर किसी पहशु का हो, उसके लोहों के साथ उसको नहीं खाना, अगर कभी ऐसा हो जाए, किसी पक्षी को मार दिया है, शिकार कर दिया या फिर आहिर किया है, उसे उसके लोहों के साथ ना खाना, वरन उसे मिटी में परदेसी हो लोहों के साथ किसी पशु या फक्षी को खाते हैं तो उसका दोशी टेहरेंगे तिसरी बाद परमिश्मन ये भी कहा है अगर कोई प्राणी मर जाती है कोई पशु मर जाती है या पक्षी मर जाती है उसे कोई इंसान नहीं खाना अगर कोई इंसान उसे खाता है तो शाम तक उसके लिए धंड है कि उसे बाहर रहना पड़ेगा और उसे परमिश्मन के लिए बलिदान का नाम ना देना अगर ऐसा होता परमिश्मन के साथ परमिश्मन के साथ में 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 प प्रुश्वर चाहते हैं पर्म्ष्वर की क्रपा कौब करते हुए इसलिए पर्मेश्वर चाहते कौफ लस्य обzub फढूरी साथ लेते हुए भीयों लिकर आये दुआ कर थेयं पृबिस्वरं एक वर सब्सक्राइब करने के लिए धन्यूआ करता हैं। पतर की आगवन में नहीं सबको क्याओं करने के लिए धन्यूआ करते हुएं। इस प्रादनों को मांगते हैं सुन और कबल कर पिता हो आमेन, आमेन, आमेन आपके पुरुन टेले हमारी से दुबर कामना के साथ आज की ध्यानश के पर समाप्त करते हैं। आप सुनते रहें, सुनाते रहें। आध्यात्मी जीवन की दायने कुराग। कल फिर मिलेंगे, अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। दुसरें का भी ख्याल रखें। गड़ बेस्यों।